दोस्तों, अगर आप भी एक यूट्यूबर हैं, यूट्यूब चैनल चलाते हैं तो इस video को आपको पूरा कंप्लीट देखना होगा, क्योंकि आज की इस video में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने youtube channel का banner kaise bana सकते हैं, मतलब channel art kaise bana सकते हैं। अब ये बैनर क्या होता है, तो जब आपका कोई youtube channel अपने मोबाइल पर ओपन करता है तो जो चैनल का लोगो होता है तो उसके पीछे यानी कि उसके ऊपर आप देख सकते हैं जो लंबी सी फोटो लगी होती है, इसी को कहते हैं channel art या बैनर। तो आज की इस video में आपको यही बताने वाला हूँ कि इसको कैसे बनाया जाता है, क्योंकि जब आपके चैनल पर कोई जाता है तो आपका अगर लोगो और बैनर नहीं लगा होता है तो आपके चैनल का ज़्यादा लुक अच्छा नहीं लगता है और आपके चैनल का इंप्रेशन ख़राब हो जाता है। इसलिए आपको अपने चैनल को प्रोफेशनल बनाने के लिए लोगो और ये बैनर लगाना बहुत ही ज़रूरी है, इनको बनाना बहुत ही ज़रूरी है। तो लोगो के लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ कि आप प्रोफेशनल लोगो कैसे बना सकते हैं। अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आई बटन से या फिर डिस्क्रिप्शन में जाकर आप देख सकते हैं। तो आज की इस video में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने चैनल का चैनल banner kaise bana सकते हैं, एक Professional channel art kaise bana सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद राजपूत बहुत बहुत स्वागत करता हूं Vk Technical Bhaiya में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ने वाली है और शायद आपके पास ये होगा क्योंकि इससे ही आप अपने यूट्यूब के थंबनेल बनाते हो, जिसका नाम है पिक्सल लैब। तो अगर आपके पास पिक्सल लैब नहीं है तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से जाकर इसको डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए मैं आपको सब कुछ अच्छे से समझाता हूँ मोबाइल पर चलकर कि कैसे आपको पिक्सल लैब से अपने चैनल का एक Professional banner बनाना है।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं आ चुका अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और यहाँ पर मैं चलता हूँ अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा पिक्सल लैब एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करके सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है फ्रॉम गैलरी का। तो सिंपली से आपको यहाँ पर फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करके और यहाँ से आप अपने गैलरी पर आ जाएंगे और यहाँ से आपको उस बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लेना है जो आप अपने channel art पर बैकग्राउंड यूज करना चाहते हैं। तो यहाँ से मैं कोई अपना एक बैकग्राउंड सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मैंने एक बैकग्राउंड यहाँ से सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है इमेज साइज का। तो सिंपली यहाँ पर आपको इमेज साइज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके और यहाँ पर आपको कस्टम पर क्लिक करके यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है youtube channel banner का। तो सिंपली यहाँ पर आपको youtube channel banner पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक आपको यहाँ पर साइज सिलेक्ट हो जाता है। उसके बाद सिंपली यहाँ से आपको ओके कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चैनल banner का साइज़ सिलेक्ट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर जो भी आपके चैनल का नाम है सिंपली यहाँ पर आपको प्लस वाला आइकन पर क्लिक करके और यहाँ पर आपको टेक्स्ट वाले आइकन पर क्लिक करके अपने चैनल का नाम दे देना है जो कि आप अपने channel art पर देना चाहते हो। तो यहाँ पर मैं अपने चैनल का नाम दे देता हूँ Jahar Experiment। इस पर कुछ एक्सपेरिमेंट वाले वीडियो बनाए जाते हैं। ये एक मेरे दोस्त का ही चैनल है। तो यहाँ पर मैं इसका आर्ट बनाने वाला हूँ, channel art बनाने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं इस चैनल का नाम लिख देता हूँ Jahar Experiment। उसके बाद आप इसका फ्रंट चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसका फ्रंट भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं फॉन्ट वाले ऑप्शन पर आता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक फॉन्ट है जो कि काफ़ी अच्छा फॉन्ट है।
ये रहा कैप्चर IT. तो ये देखिए कुछ इसका फ्रंट कुछ इस प्रकार से चेंज हो चुका है। उसके बाद मैं इसका कलर भी चेंज कर लेता हूँ। ये कलर थोड़ी कम अट्रैक्टिव लग रहा है तो यहाँ से आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, जो आपका मनपसंद कलर हो तो यहाँ पर आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसका यहाँ पर कलर चेंज कर लिया। उसके बाद इसको आपको अपने अनुसार इसको छोटा कर लेना है, आपको इसको छोटा ही रखना है। तो ये देखिए मैंने इसको यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद इस पर मैं थोड़ा सा स्ट्रोक लगा देता हूँ। स्ट्रोक लगाने से थोड़ा सा क्लियर दिखने लगता है। तो ये देखिए मैं इस पर आपको स्ट्रोक लगा के दिखा देता हूँ। तो देखिए मैंने इस पर स्ट्रोक लगा दिया और इसमें थोड़ी सी शैडो भी दे देता हूँ ताकि और ज़्यादा क्लियर हो जाए। तो ये देखिए मैंने ब्लैक शैडो भी दे दी, तो ये काफ़ी अच्छा क्लियर यहाँ पर Jahar Experiment लिख चुका है। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे अगर जो कुछ अगर आप चा-, लिखना चाहते हैं, जो भी आप अपने चैनल पर देना चाहते हैं, जैसे आपका टेक का चैनल है तो आप टिप्स देना चाहते हैं, यूट्यूब ट्यूटोरियल देना चाहते हैं, तो आप नीचे भी लिख सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिख लिया है न्यू ट्रिक्स एंड टिप्स। तो ये देखिए कुछ इस प्रकार से channel art मेरा बनकर रेडी हो चुका है। उसके बाद यहाँ से आपको सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसको आपको फुल एच डी अल्ट्रा में आपको सेव कर लेना है। तो यहाँ से मैं इसको अल्ट्रा में अपने गैलरी पर सेव कर लेता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पर मेरा Professional channel art बनकर रेडी हो चुका है। चलिए मैं अब आपको बताता हूँ कि इसको अपने चैनल पर कैसे लगाना है।
तो इसको अपने youtube channel पर लगाने के लिए यहाँ पर आप, आपको आना होगा अपने क्रोम ब्राउज़र पर। तो चलिए मैं चलता हूँ अपने क्रोम ब्राउज़र पर। यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपने क्रोम ब्राउज़र। यहाँ पर इसको डेस्कटॉप साइड पर कर लिया। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है अपने चैनल वाले आइकन पर। जी यहाँ पर आपको कॉर्नर पर आपको चैनल का आइकन दिख रहा है, तो सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है your channel का, तो सिंपली यहाँ पर आपको your channel वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार का पेज आपके सामने आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है कस्टमाइज चैनल का, तो सिंपली यहाँ पर आपको कस्टमाइज चैनल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप कस्टमाइज चैनल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरे चैनल पर लोगो लगा हुआ है। channel art लगाने के लिए मुझे सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा ऐड channel art. तो यहाँ पर मैं जैसे ऐड channel art पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से पेज आपके सामने ओपन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपलोड करने के लिए फिर से यहाँ पर आपको टैप करना है और यहाँ से आपको उस गैलरी से उसी फोटो को सिलेक्ट कर लेना है जो अभी अभी आपने पिक्सल ऐप से बनाई हुई है। तो ये देखिए यहाँ से मैंने इसको फ़ोटो को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर ये फ़ोटो अपलोडिंग ले रहा है, तो चलिए इसका वेट कर लेते हैं, तब तक ये अपलोड हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपका डेस्कटॉप में कैसे दिखाई देगा, यहाँ पर टीवी में कैसे दिखाई देगा और यहाँ पर मोबाइल में कैसे दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मोबाइल में देखने से थोड़ा सा आगे और पीछे कट रहा है। तो ये जो कट रहा है तो यहाँ पर जब आपने पिक्सल ऐप से बनाया था तो यहाँ पर मैं आपको चल के दिखा दूँ कि ये जो आपने यहाँ पर अभी भी बनाया हुआ है तो इसको आपको थोड़ा सा यहाँ से इसको छोटा कर लेना है। तो देखिए मैंने इसको यहाँ पर छोटा कर लिया और अब आप इसको फिर से सेव करके जब वहाँ पर लगाएंगे तो जो आपका ये आगे और पीछे का थोड़ा थोड़ा कैरेक्टर कट रहा था तो ये आपका पूरी तरह से फिट हो जाएगा। उसके बाद जैसे आप यहाँ पर ये पूरी तरह से फिट हो जाए उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलता है आपको सिलेक्ट का, तो सिंपली यहाँ पर आपको सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर सेविंग होने के बाद यहाँ पर सक्सेसफुली सेव हो चुका है। तो ये देखिए यहाँ पर लग चुका है, थोड़ा सा ऊपर कटा है, तो आप इसको पिक्सल ऐप से आसानी से ऊपर या नीचे सेट कर सकते हो। जैसे जैसे आपका सेट हो वैसे आप यहाँ पर आसानी से सेट कर सकते हो। channel art लगने के बाद चैनल का लुक काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है, काफ़ी यहाँ पर अच्छा लगने लगा है।
तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने YouTube channel के लिए बैनर बना सकते हैं और आसानी से लगा सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको पता है कि मैं ऐसे यूट्यूब से रिलेटेड इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। तो फिर मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो पर कुछ अगली जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।